एकदम बाजार जैसा सुपर टेस्टी खिला खिला veg hakka noodles आज हम बनाकर तैयार करेंगे, जो सभी को बहुत ही पसंद होता है। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Shyam Rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। वेज चाउमीन बनाने के लिए मैंने यहाँ एक पतीले में पाँच से छः कप पानी गर्म होने के लिए रख दिया है। हम इसमें एक छोटा चम्मच नमक और एक छोटा चम्मच तेल डालेंगे, जिससे नूडल्स एक दूसरे के चिपकेंगे नहीं। और जब पानी में अच्छे से उबाल आ जाएगा तब हम इसमें नूडल्स डालेंगे। मैंने यहाँ पतले वाले नूडल्स का इस्तेमाल किया है और इन्हें उबलने में तीन से चार मिनट का समय लगता है। हाई फ्लेम पर उबालेंगे। हमें इन्हें ओवर कुक नहीं करना है। तो हमें चार मिनट के लगभग हो गया है और ये देखिए आसानी से टूट रहे हैं। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इन्हें एक चलनी में निकाल लेंगे। चलनी में निकालने के बाद तुरंत इन्हें ठंडे पानी से वॉश कर दीजिए ताकि इनका कुकिंग प्रोसेसिंग वहीं रुक जाए। और ये देखिए जब इनका सारा पानी अच्छे से निकल जाएगा तब हम इन्हें एक बड़ी सी प्लेट में फैला लेंगे और इन पर हम एक से दो छोटा चम्मच तेल डालकर अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये देखिए नूडल्स एकदम खिले खिले उबलकर तैयार हैं। अब हमने यहाँ एक लोहे की कढ़ाई ली है जिसमें हम दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल जब गर्म हो जाएगा तब हम इसमें सात से आठ लहसुन की कली को बारीक काट कर डालेंगे। गैस का फ्लेम हाई रखिएगा। और अब हमने यहाँ दो हरी मिर्च ली है, इनकी मात्रा आप चाहें तो कम भी कर सकते हो। आधा इंच अदरक के टुकड़े को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। एक प्याज लिया है स्लाइस में कटा हुआ और लगभग आधा कप हरे पत्ते प्याज का वाइट पार्ट काट कर ले लिया है। इन्हें हम हाई फ्लेम पर एक से दो मिनट तक भूनेंगे। तो देखिए हमने इन्हें एक डेढ़ मिनट के लिए भून लिया है। अब हम इसमें कुछ सब्जियां डालेंगे। मैंने यहाँ एक शिमला मिर्च ली है लंबे आकार में कटी हुई, एक गाजर ली है, साथ ही हमने यहाँ पर करीब एक कप पत्ता गोभी ली है जिसे हमने लंबे आकार में काट लिया है। सब्जियों की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। इन्हें अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस का फ्लेम पूरे टाइम हाई रखना है। साथ ही हम इसमें नमक भी डाल देते हैं। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और अब हम इन्हें केवल दो से तीन मिनट के लिए हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे। हमने दो तीन मिनट के लिए सब्जियों को फ्राई कर लिया है, इन्हें गलाना नहीं है। और अब हम इसमें ये उबले हुए नूडल्स डाल देंगे।
और अब हम सारे सॉसेस डालेंगे। हमने यहाँ पर दो tablespoon red chilli sauce लिया है। आप चाहें तो एक चम्मच रेड चिली सॉस और एक चम्मच ग्रीन चिली सॉस ले सकते हैं। दो टेबलस्पून टोमेटो केचप लिया है। डेढ़ टेबलस्पून मैंने यहाँ सोया सॉस लिया है और आधा टेबलस्पून विनेगर लिया है। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देते हैं। और ये लीजिए, सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। और अब हम इसमें लास्ट में आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डालेंगे या कुटी हुई काली मिर्च ले सकते हैं। साथ ही हरे पत्ते प्याज का हरा पार्ट हमने डाल दिया है, तो इन्हें भी मिक्स कर लीजिए। और ये हमारे hakka noodles बनकर तैयार हो चुके हैं। बहुत ही टेस्टी, एकदम खिले खिले बाजार जैसे hakka noodles बनकर तैयार हुए हैं। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इन्हें गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, यदि आपको रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा
ताकि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।